चलो। जिंदगी के सफर में तन्हा जो चल पड़े, क्या खबर थी हम होंगे आकर के यूं खड़े। सब छोड़कर, सब छोड़कर उस मोड़ पर जहां से जिंदगी में कुछ और शुरू होता है, जहां से Rang De Basanti का ये दौर शुरू होता है। मैं कुमार आपका स्वागत करता हूं मृदुभाषी न्यूज़ के काव्य संध्या Rang De Basanti में। आज आज़ादी का पर्व पूरे देश में मनाया जा रहा है। आज एक काव्य संध्या जो आयोजित की गई है उसमें आएंगे अलग-अलग कवि, बहाएंगे कविता की फुहार और अलग-अलग रसों की बौछार होगी, देशभक्ति की रसधार बहेगी। मैं सबसे पहले बुलाना चाहता हूं हमारे कवि कुल के सबसे प्यारे Geetkar कवि गौरव साक्षी चौहान जी।
बहुत बहुत धन्यवाद कुमार भाई, और आप सभी को भी स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक हार्दिक बधाई। मृदुभाषी समाचार न्यूज़ चैनल ने जो ये शानदार शाम सजाई है Rang De Basanti, इसमें मैं आप सभी का भी स्वागत करता हूँ। वैसे तो मैं प्रेम का कवि हूँ, प्रेम के गीत सुनाता हूँ, लेकिन चूँकि आज Rang De Basanti के माध्यम से बसंती रंग हमारे ऊपर चढ़ा हुआ है, तो क्यों ना हम देश प्रेम की बात करें। आइए एक muktak से मैं आपको जोड़ता हूँ कि एक सिपाही जब सरहद पे होता है तो उसके मन में इस वतन के लिए, इस देश के लिए क्या भाव होते हैं, मैं सुनाता हूँ। <clears throat> ना मेरे मन में इष्ट जन आए, ना प्रभु आपका भजन आए। जब कभी प्राण तन से निकले तो, जब कभी प्राण तन से निकले तो, मेरे होठों पे बस वतन आए, मेरे होठों पे बस वतन आए। और ये देश किस तरह के नेता को चाहता है, आप सबके मन की बात हो तो आप सभी का आशीर्वाद मिले। देश द्रोही हताश हो जाए, शत्रु दल का विनाश हो जाए। कब? देश के सारे दल के नेता अगर, क्या चाहती है जनता? देश के सारे दल के नेता अगर आचरण से सुभाष हो जाए, आचरण से सुभाष हो जाए। आइए एक गीत से मैं आपको जोड़ना चाहता हूँ, चूँकि आज़ादी का पर्व हम मना रहे हैं। जिन शहीदों के कारण, जिन रणबांकुरों के कारण हम ये पर्व मना पा रहे हैं, क्यों ना हम उनको भी याद करें। मैं गीत के माध्यम से आपको जोड़ता हूँ, सुनिएगा। <clears throat> हम्म, जिनसे है अस्तित्व वतन का। भारत अलग अलग राज्यों में बटा हुआ था। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने एक मुहिम चलाई, इसको एक राष्ट्र बनाया। किन किन लोगों ने इसके लिए बलिदान दिया, मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। जिनसे है अस्तित्व वतन का, जिनसे जनगण अधिनायक है, जिनसे है अस्तित्व वतन का, जिनसे जनगण अधिनायक है, याद रहे उन वीरों की जो आज़ादी के नायक हैं, याद रहे उन वीरों की जो आज़ादी के नायक हैं। और कौन थे साहब? पराधीन भारत को मुक्त करवाने में कई महापुरुषों का रहा योगदान है। पराधीन भारत को मुक्त करवाने में कई महापुरुषों का रहा योगदान है। आज़ाद भगत सिंह, बोस व उधम सिंह आदि क्रांतिकारियों ने दिए प्राणदान है। पराधीन भारत को मुक्त करवाने में कई महापुरुषों का रहा योगदान है। आज़ाद भगत सिंह, बोस व उधम सिंह आदि क्रांतिकारियों ने दिए प्राणदान है। गांधी के विचारों ने किया पोषित भारत को, गांधी के विचारों ने किया पोषित भारत को, भीमराव जी से रचा गया संविधान है। और कितने ही यहाँ हुए मौन बलिदान, यूं ही नहीं कहलाया भारत महान है। तो जिनके बलिदानों के कारण, जिनके बलिदानों के कारण हिंद धरा सुखदायक है, याद रहे उन वीरों की जो आज़ादी के नायक हैं, याद रहे उन वीरों की जो। और हम कई बार अलग अलग भाषाओं में, अलग अलग जातियों में बट जाते हैं, जबकि हम एक राष्ट्र, एक हिंद में, एक यूँ कहें कि एक राष्ट्र की जनता है, एक राष्ट्र के नागरिक हैं। हम एकता का परिचय न देते हुए कई बार हम अलग अलग जातियों में, अलग अलग रंगों में बंटने की कोशिश करते हैं। मैं एक छंद आपको सुनाता हूँ, सुनिएगा कि <clears throat> धर्म जाति ऊंच नीच तेरा मेरा छोड़कर, धर्म जाति ऊंच नीच तेरा मेरा छोड़कर, धर्म जाति ऊंच नीच तेरा मेरा छोड़कर, बन मित बन मित देश हित वाले गीत गाना है। धर्म जाति ऊंच नीच तेरा मेरा छोड़कर, बन मित देश हित वाले गीत गाना है। भारत की एकता अखंडता विशेषता है, सारी दुनिया को यह बात समझाना है। तो भगवाना श्वेत ना हरा हो कोई मजहब, भगवाना श्वेत ना हरा हो कोई मजहब, एक धर्म ध्वज एक तिरंगा बनाना है। तो भगवाना श्वेत ना हरा हो कोई मजहब, एक धर्म ध्वज एक तिरंगा बनाना है। लाखों लाखों बलिदानियों के लहू से पोषित इस भारत को विश्व गुरु बन दिखलाना है। तो जाति अनेक पर धर्म एक यह, जाति अनेक पर राष्ट्र एक यह, जाति अनेक पर राष्ट्र एक यह, भारत का परिचायक है। याद रहे उन वीरों की जो आज़ादी के नायक हैं, याद रहे उन वीरों की जो आज़ादी के नायक हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। और अंत में मैं उन रणबांकुरों को भी याद करना चाहता हूं जो इस स्वतंत्र भारत को स्वतंत्र बनाए हुए हैं, हमारे देश के सैनिक। मैं उनके सम्मान में दो छंद पढ़ के फिर मैं स्थान लेता हूं, सुनिएगा। <clears throat> सुनिएगा। हम्म, शौर्य पराक्रम की अनुपम अनूठी मिसाल है हिंद की सेना। हिंद की सेना क्या करती है और कैसे है? शौर्य पराक्रम की अनुपम अनूठी मिसाल है हिंद की सेना। शौर्य पराक्रम की अनुपम अनूठी मिसाल है हिंद की सेना। जल धरा नभ तीनों ही रूपों में खूब कमाल है हिंद की सेना। शौर्य पराक्रम की अनुपम अनूठी मिसाल है हिंद की सेना। जल धरा नभ तीनों ही रूपों में खूब कमाल है हिंद की सेना। है विकराल विशाल बड़ी हर शत्रु का काल है हिंद की सेना। और देश की जनता की रक्षा की खातिर वज्र की ढाल है हिंद की सेना। देश की जनता की रक्षा की खातिर वज्र की ढाल है हिंद की सेना। और एक छंद और सुनाता हूँ। शत्रु को काटती उम्र को बिना परिवार सीमा पे हिंद की सेना। एक तरफ उन शत्रुओं को काटती है और एक तरफ वो समय काटती है जो अपने परिवार के बिना उसे काटना पड़ता है। शत्रु को काटती उम्र को बिना परिवार सीमा पे हिंद की सेना। अपने मन को मारती आतंकियों को भी सीमा पे हिंद की सेना। शत्रु को काटती उम्र को बिना परिवार सीमा पे हिंद की सेना। अपने मन को मारती आतंकियों को भी सीमा पे हिंद की सेना। शस्त्र तो करती है धारण, धैर्य भी करती है सीमा पे हिंद की सेना। और आतंकी क्षेत्र के क्षेत्र के क्षेत्र मिटाती है सीमा पे हिंद की सेना। आतंकी क्षेत्र के क्षेत्र के क्षेत्र मिटाती है सीमा पे हिंद की सेना। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।